Good evening everyone.
Good evening sir.
तो लास्ट टर्म पे हम लोगों ने क्या क्या कर लिया था? करंट के बारे में पढ़ लिया था, पोटेंशियल डिफरेंस को काफ़ी डिटेल में देखा था हमने, है ना। तो और आज हमें उससे आगे चलना है।
सर आपने बताया था कि Current और ELECTRICITY मतलब सर करंट और इलेक्ट्रॉन फ्लो क्यों क्यों बनाया गया था वो जो होता है।
हाँ हाँ आई
तो कन्वेंशनल करंट भी किया था।
हाँ आई होप कि आप लोगों ने रिकॉर्डिंग देख ली होगी, है ना, सभी लोगों ने। और आप लोग रिकॉर्डिंग को देखने के साथ साथ शेयर भी कर सकते हैं अपने फ्रेंड सर्कल में, जहाँ जहाँ जिस जिस जहाँ जहाँ तक आप कर सकते हैं उसको शेयर कर सकते हो, तो फ्री ऑफ कॉस्ट है रिकॉर्डिंग, बाकी लोग भी देखें।
यस सर।
तो आज हम लोग बहुत कुछ इंटरेस्टिंग और नई चीज़ें जानेंगे और उसके आगे चलेंगे, कौन सी चीज़ें हैं जो करंट के लिए रुकावट बनती हैं उसको देखेंगे, और उसके अलावा ओम्स लॉ क्या था वो भी देखेंगे। उसके अलावा करंट भी दो तरह की होती है, आपको पता है, alternating current, AC DC current. तो अभी तक हम लोग जो बात कर रहे थे ना वो डीसी करंट के बारे में कर रहे थे। जैसे कि हम आपको दिखाते हैं यहाँ पे, जैसे देखिए यहाँ पे ये <clears throat> ये एक बल्ब है, इसमें ये वायर लगे हुए हैं, है ना, ये स्विच लगा हुआ है और ये इसमें हमने बैटरी कनेक्ट कर दी है। इस तरह से जब हम एक वायर लेते हैं, वायर में बल्ब लगा देते हैं, कोई भी अप्लायंसेस लगा देते हैं और एक बैटरी होती है, उसमें स्विच लगा होता है, ये सर्किट कहलाता है। क्या कहलाता है? सर्किट कहलाता है, है ना, इलेक्ट्रिकल सर्किट कहलाता है। अब देखिए जैसे अभी स्विच ओपन है, जब हम अब जब स्विच ओपन होता है तो सर्किट ब्रेक है, अभी टूटा हुआ है, है ना। देखो यहाँ पे सर्किट, सर्किट इसको बोलेंगे सर्किट अभी ब्रेक हुआ है, ठीक है। तो जब, जब तक सर्किट ऐसे टूटा रहेगा तब तक करंट फ्लो नहीं हो सकती। रीजन पता है क्यों? कोई रीजन बताएगा इसका क्यों नहीं फ्लो हो सकती?
सर इलेक्ट्रॉन्स पहुँच ही नहीं पाएँगे।
इलेक्ट्रॉन पहुँच नहीं पाएँगे।
सर एक ही डायरेक्शन में मूव करते हैं तो सर उनको उधर जाना ही पड़ेगा।
और, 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 और कोई बहुत अच्छा जवाब हम चाह रहे हैं किसी से, कोई और अच्छा जवाब देगा इसका?
सर सर्किट ब्रेक हो गया है तो
सर्किट ओपन है।
हाँ
सर सर्किट ब्रेक हो गया है तो सर आगे इलेक्ट्रॉन्स मूव करेंगे नहीं तो सर फिर
सर्किट ओपन है।
मीडियम नहीं है।
वो
हाँ हाँ, ये कौन, कौन बोला मीडियम की बात, कौन बोला?
सर नित्या।
नित्या, शाबाश। मीडियम नहीं है। अब और इसको, इस आंसर को और इंप्रूव कर सकते हैं हम, कोई करेगा?
सर कंडक्टर नहीं है।
हाँ हाँ, और, और इंप्रूव करिए।
Because there is no current flow and therefore the light does not burn.
नहीं बीच में। फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, फ्री चार्जेस नहीं है।
Sir उन्हें पाथ नहीं मिल रहा है।
दो लोगों ने बहुत सही चीज पकड़ी, नित्या ने मीडियम की बात की, रिजुल ने कंडक्टर की बात की। अब इसको और इंप्रूव करके कैसे बताएँगे?
सर इलेक्ट्रॉन्स को पाथ नहीं मिल रहा है।
सर वो एक इंसुलेटर है बीच में।
हाँ
बीच में इंसुलेटर है।
सर पाथ ब्रेक हो गया है। Sir, they are not getting enough energy to move further.
अच्छा, यहां से हमको पता चल रहा है ना कि whether air is a good conductor और बैड कंडक्टर।
इंसुलेटर से जा
Sir bad conductor.
हाँ, because, because air is a bad conductor, that is why the electron is not getting the channel, proper channel to flow, है ना भाई। अगर एयर अच्छा कंडक्टर होता तो क्या इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं कर जाते, सर्किट कंप्लीट हो जाता? बोलो अपने आप। तो बीच में जो एयर है, ठीक है, that is creating the problem because, because the air is the bad conductor of electricity, ठीक है।
Bad conductor of electricity.
हाँ, तो यहाँ पे एयर है और एयर वो कंडक्ट नहीं करने दे रहा है। तो जैसे ही as soon as you switch on the, uh, आप जैसे ही स्विच को ऑन करते हैं तो क्या होगा, आप देखो इलेक्ट्रॉन फ्लो होना शुरू हो गए। अब आपको दिख रहा होगा कि इलेक्ट्रॉन कैसे फ्लो हो रहे हैं, एक डायरेक्शन में फ्लो हो रहे हैं ना। इलेक्ट्रॉन का फ्लो देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा, ये क्लियर दिख रहा है सबको?
Yes, yes,
आप नीचे।
तो इलेक्ट्रॉन एक डायरेक्शन में फ्लो हो रहे हैं। ऐसी करंट जो एक डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन को फ्लो कराती है उसको बोलते हैं डीसी या डायरेक्ट करंट, ठीक है। तो हमारी जो बैटरीज हैं, अब तक हमने जिसके बारे में पढ़ा, वोल्टा के बारे में पढ़ा था, उन्होंने बैटरी बनाई सबसे पहले। तो ये बैटरी है हमारी, ये इसके अंदर जो करंट होती है वो डायरेक्ट करंट होती है, ठीक है, इतना क्लियर है। अच्छा, बैटरी में जो करंट है वो डायरेक्ट करंट है। इसी तरह से अगर हम यहाँ पे जो, अ, सोर्स है उसको बदल के एसी कर दें, अगर हम देखें यहाँ पे, ये देखिए एसी सोर्स कुछ इस तरह का दिखता है, ठीक है, ऐसे बना होगा, देखा होगा आप सबने। तो ये इसमें भी प्लस माइनस लिखा होगा, लेकिन अब देखो यहाँ पे भी सर्किट ब्रेक हुआ है। जैसे ही हम यहाँ पे स्विच को ऑन करेंगे तो अब इलेक्ट्रॉन क्या वैसे ही मूव कर रहे हैं जैसे पिछले वाले सर्किट में मूव कर रहे थे, कुछ अलग है,
No sir, अलग है।
कुछ अलग सा दिख रहा है, है ना।
Yes sir.
हाँ देखो आपको ऐसा लग रहा होगा कि electron they are vibrating to and fro motion कर रहे हैं, वो अपनी पोजीशन पे ही खड़े होकर to and fro to and fro motion चल रही है उनकी।
Yes sir.
तो इलेक्ट-, जो ऑल्टरनेटिंग करंट है, इसका नाम ही ऑल्टरनेटिंग करंट ऐसे पड़ गया कि इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं कि पहले इधर जाएँगे, जैसे साउंड में पढ़ा था ना, साउंड में क्या होता है, जो पार्टिकल होता है वो अपनी मीन पोजीशन से एक एक्सट्रीम पे जाएगा, फिर वापस मीन पे, फिर दूसरी एक्सट्रीम पे, है ना, ऐसे ही होता है। पि-, पहले ये मीन, हाँ ऐसे, ठीक है। तो इससे क्या हो रहा है कि बार बार क्या होता है, उनके जो पोल्स हैं वो भी स्विच होते हैं, मतलब वो आ, इधर गया तो वो माइनस हो गया मान लो, फिर वापस आया, फिर उधर प्लस हो गया, प्लस माइनस प्लस माइनस, ऐसे ऐसे स्विच होता रहता है। तो ऑल्टरनेट होता रहता है। ऑल्टरनेट का मतलब ये होता है ना, एक, एक के बाद एक स्किप करते हुए, है ना, कहते हैं ना ऑल्टरनेट डेज में क्लासेस होंगी, सुना होगा। ऑल्टरनेट, ऑल्टरनेट का मतलब क्या है कि एक के बाद एक, एक के बाद एक, ठीक है। तो वो वैसे ही वन बाय वन वो स्विच कर रहा है, पहले पॉजिटिव होता है, फिर पॉजिटिव को स्किप करके नेगेटिव पे पहुँच के फिर पॉजिटिव हो जाता है। तो ये ऑल्टरनेट चलता रहता है, पॉजिटिव नेगेटिव ऑल्टरनेटिवली आते रहते हैं। तो जो पोल्स हैं वो लगातार स्विच होते रहते हैं, कभी पॉजिटिव कभी नेगेटिव, ठीक है। तो जो ये साइकिल है इनकी, ये फिफ्ट मान लेते हैं एक मिनट में अगर वो 50 साइकिल कर रहा है, तो 50 साइकिल का मतलब ये होता है, भाई वाइब्रेशन हमने पढ़ा है ना, एक मिनट में अगर कोई 50 बार वाइब्रेट कर रहा है तो ये उसका क्या कहलाएगा? अरे साउंड में पढ़ा है हमने, अगर कोई पार्टिकल एक मिनट में 50 बार वाइब्रेट कर रहा है तो क्या कहलाएगा वो?
हाँ, फ्रीक्वेंसी कहलाएगा, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन वही काम कर रहा है, तो ये फ्रीक्वेंसी हुई ना ऑल्टरनेटिंग करंट की। तो अगर कोई ऑल्टरनेटिंग करंट में अगर कोई इलेक्ट्रॉन 50 बार ये ऐसा कर रहा है तो इसका मतलब ये है कि 50 बार नेगेटिव बन रहा होगा, 50 बार पॉजिटिव बन रहा होगा।
आपने कहा था
बोलो, ऐसा हो रहा होगा? क्लियर है? हाँ, तो ये
सर आपने कहा था electrons only move in one direction.
बेटा आवाज बहुत स्लो आ रही है, थोड़ा थोड़ा तेज पूछिए अगर पूछ रहे हैं कुछ। हम्म,
Sir आपने कहा था electrons only move in one direction.
वो डीसी में बेटा, डीसी में, डीसी डायरेक्ट करंट में जो बैटरी कनेक्टेड होती है, बैटरी में ऐसा होता है। अभी दिखाया था ना इससे पहले हमने, वो वहाँ पे वो एक डायरेक्शन में थे, लेकिन ये एसी है। हमारे घरों में जो पावर हाउस से लाइट आ रही है ना, वो एसी है, इलेक्ट, वो एसी ऑल्टरनेटिंग करंट। तो हमने बताया कि ऑल्टरनेटिंग करंट कैसे डिफरेंट है डायरेक्ट करंट से, है ना। तो उसका एक बेसिक ओवरव्यू हम आपको दे रहे हैं। डिटेलिंग तो बहुत अब आप ट्वेल्थ में जाएँगे पढ़ेंगे, अलग से चैप्टर है पूरा ऑल्टरनेटिंग करंट का, लेकिन अभी हम आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर रहे हैं कि क्या होती है, कैसे समझेंगे, इनिशियली हम कैसे डिफरेंशिएट करेंगे। तो इनिशियल डिफरेंशिएशन ये है कि डायरेक्ट करंट में electron they are moving along a same line, ठीक है, एक ही डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। और यहाँ पे क्या हो रहा है, वाइब्रेशन वहाँ पे भी हो रहा है। देखो डायरेक्ट करंट में भी वाइब्रेशन हो रहा है, डिटेल में हम टेंथ में बताएँगे आपको कैसे हो, वहाँ पे भी वाइब्रेशन होता है, लेकिन वो वाइब्रेशन इस वाइब्रेशन से अलग होते हैं कुछ। तो कैसे अलग हैं, यहाँ पे जो पोल्स हैं वो स्विच होते रहते हैं हर सेकंड, मतलब हर एक राउंड में स्विच कर रहे हैं पोल्स वो लोग। तो अगर जैसे तुमसे बोला जाए कि ऑल्टरनेटिंग करंट में इलेक्ट्रॉन की फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है, तो 50 हर्ट्ज का मतलब क्या है, कितनी बार पॉजिटिव कितनी बार नेगेटिव बन रहा होगा, उतनी ही बार, हाँ, 50 times positive and 50 times negative, है ना, क्लियर है। अच्छा, तुमको पता है कि मतलब इंडिया में और यूएस में, मतलब अलग-अलग कंट्रीज में फ्रीक्वेंसी अलग-अलग होती है। जो इलेक्ट्रिक करंट आपके घर आती है तो कहीं पे 60 हर्ट्ज है, कहीं पे 50, इंडिया में पता है कितना है,
थ्री हर्ट्ज है।
50 हर्ट्ज है। हाँ, तो उसका मतलब यही है कि हम ऐसी करंट यूज़ करते हैं। इसी तरह से वोल्टेज भी अलग-अलग होता है कि इंडिया में हम लोग 220 वोल्ट यूज़ करते हैं, जबकि यूएस में 110 वोल्ट यूज़ होता है। इंडिया में ब्रिटिशर्स थे तो उन्होंने जो अपना बनाया हुआ था, अपने यहाँ का सिस्टम वैसा ही बनाया। वो पूरा बहुत अच्छे से आप लोग आग-, आगे जब हम लोग रेगुलर क्लास में जुड़ेंगे तो उसमें पढ़ेंगे कि ये वोल्टेज का क्या फैक्टर क्या होता है, क्यों हम वोल्टेज को कम करके यूज़ कर रहे हैं कुछ कंट्रीज़, कुछ हमारे यहाँ क्यों 220 वोल्ट है, ठीक है। अगर कोई अप्लायंस आप यूएस से खरीद के लाते हैं, मान लीजिए अगर वो 110 वोल्ट पे ही बना हुआ है तो इंडिया में काम नहीं करेगा। तो जो मल्टीनेशनल कंपनीज होती हैं फिर वो ऐसे प्रोडक्ट बनाती हैं जो इस, इस बात को ध्यान में रखती हैं। कोई हेयर ड्रायर आप खरीद के लाए यूएस से तो उस पर देखना पड़ेगा आपको कि वो 220 वोल्ट के लिए भी सपोर्ट करता है या नहीं करता, अदरवाइज वो यहाँ काम ही नहीं करेगा, ठीक है। तो ये इस तरह से अप्लायंसेस भी अलग-अलग, अ, जो रेटिंग्स हैं वो, अ, से बनाए जाते हैं, उसको ध्यान में रखते हुए बनाए जाते हैं। तो ये डिफरेंस क्लियर हुआ डीसी करंट और एसी करंट का। किसी बच्चे को डाउट हो तो पूछे वो।
डीसी करंट का अभी बेसिक डिफरेंस बताया है, अभी कोई डिटेलिंग नहीं है कि बेसिकली ये टू एंड फ्रो मोशन करते रहते हैं, वो एक डायरेक्शन में चलते रहते हैं, अभी सिर्फ इतना समझने के लिए। क्लियर है इतना?
Sir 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 uh, the uh, sir the electrons are fluctuating to and and for uh, sir the electrons are fluctuating.
हाँ बेटा, हाँ हाँ बताओ। हाँ बेटा,
So if there is a battery or such a if there is such a source, then sir then this will mean that positive and negative.
बेटा तुम क्वेश्चन हिंदी, क्वेश्चन तुम अपना हिंदी में भी पूछ सकते हो, मतलब there is no need to speak in English, there is no compulsion, ठीक है? तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा ना, मतलब टाइम बहुत कम है तो क्लियर भी होगा। बताओ। हाँ
सर जैसे कि ये सर्किट है, इसके अंदर ये इलेक्ट्रॉन्स आगे पीछे हो रहे हैं, तो फिर इसका मतलब मतलब हुआ कि मतलब कोई भी बैटरी है जो एसी या डीसी सोर्स का है, उसका प्लस और माइनस फ्लक्चुएट हो रहा है, डिफरेंट हो रहा है, जैसे प्लस और माइनस प्लस बन जा रहा है, माइनस माइनस बन जा रहा है, प्लस, ऐसा हो रहा है।
हाँ बिल्कुल। हम्म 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 नहीं, बैटरी में ऐसा नहीं होता है क्योंकि बैटरी में डायरेक्ट करंट फ्लो होती है, वहाँ पोल्स अपना परमानेंट होते हैं, प्लस प्लस ही रहेगा, माइनस माइनस रहेगा। बैटरी में ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। ऐसा हमारे घर में होता है, हमारे घर में जो करंट आ रही है वो बैटरी वाली करंट नहीं है। Is that clear?
लेकिन फिर इसके अंदर भी तो प्लस और माइनस है, तो फिर तो
हाँ, इसमें स्विच होते हैं, इसमें स्विच होते हैं भाई, तो मैं कह रहा हूँ इसमें बदलते रहते हैं, बिल्कुल सही बात है। बैटरी में लेकिन ऐसा नहीं होता है, तुम बैटरी से इसको कंपेयर मत करो, ठीक है? बैटरी में ऐसा नहीं होगा, जहाँ जहाँ डायरेक्ट करंट होगी वहाँ ऐसा नहीं होगा, तो बैटरी में ऐसा नहीं होता है, लेकिन हमारे घर में जो करंट आ रही है वहाँ ऐसा हो रहा है, बिल्कुल ऐसा हो रहा है, ठीक है।
Sir, sir, the current which we get from our inverters are is DC or AC?
हम्म हम्म इन्वर्टर से, इन्वर्टर वाली ना, इन्वर्टर, इन्वर्टर तो कन्वर्ट कर देता है ना, तो, तो बैटरी में जो करंट बन रही है वो तो डीसी ही है।
Or DC? DC or AC? Yes, sir.
इन्वर्टर से, इसीलिए आपके घर में जब इन्वर्टर चल रहा होता है तो एक जो उसका वोल्टेज है वो 220 ही रहता है, फिक्स रहता है वहाँ से ना, उसको आप बहुत ज़्यादा बढ़ा, हाँ हाँ डायरेक्ट करंट,
डायरेक्ट है सर, उसमें आता है डायरेक्ट में है, फिर कन्वर्ट होके एसी में होकर स्टोर हो जाता है, फिर डीसी में होकर हम लोग सप्लाई जाता है।
हाँ बिल्कुल, उसमें एक चीज़ लगी होती है जो, हाँ बताओ,
तो अगर सर अगर पॉजिटिव नेगेटिव होता रहता है ऑल्टरनेट करंट में बार बार, तो हमारे घर में जो भी इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस हैं जिससे चलते हैं वो फ्लक्चुएट क्यों नहीं होते?
वो फ्लक्चुएट इसलिए नहीं होते क्योंकि उनको डिज़ाइन ही वैसा किया गया है, वो फ्लक्चुएट नहीं होंगे।
सर वो बहुत ही जल्दी जल्दी हो रहा है ना सर, उनमें से नहीं होता।
वो स्विचिंग को ध्यान में रखते हुए उनको बनाया ही वैसा गया है। इसीलिए आपको पता है ना एसी और डीसी दो तरह के अलग-अलग, आपको पता है जैसे मोबाइल है, बहुत जो सेंसिटिव वो होते हैं, जैसे अप्लाइंसेज होते हैं, जैसे मोबाइल है मान लीजिए, ये मोबाइल है। अब इस मोबाइल में क्या होगा कि अगर आप इसको, ये मोबाइल, इस, इसका जो चार्जर होता है, आपने देखा है, उस, उसके अंदर उससे वायर निकला हुआ होता है चार्जर से, तो चार्जर के अंदर एक कन्वर्टर भी लगा होता है कि ये इसको एक फिक्स्ड अमाउंट का वोल्टेज ही चाहिए ऑपरेट करने के लिए। अगर फ्लक्चुएशन होगा, इसका वोल्टेज बढ़ेगा या बहुत कम होगा तो इसकी बैटरी खराब हो सकती है। तो वो उसके अंदर कन्वर्टर लगा होगा कि वो एसी लेगा, डीसी में कन्वर्ट कर देगा, उसके बाद मोबाइल चार्ज होगा। ऐसा होता नहीं, कभी-कभी अडेप्टर खराब हो जाता है तो कुछ लोग वहां से काट के डायरेक्ट लगाने की कोशिश करते हैं, है ना। कुछ लोग बहुत तेज होते हैं, उनको लगता है हम बहुत ब्रिलियंट काम कर रहे हैं, है ना, तो वो एक बार ही लगाते हैं, उसके बाद मोबाइल उनका फिर दोबारा वो बैटरी गई, क्या-क्या खराब होगा आप सोच नहीं सकते। तो आपने देखा है जिन जिन चीज़ों में वो अडेप्टर टाइप का लगा होता है, वो उन अप्लाई जो सेंसिटिव अप्लायंसेज हैं जिनके अंदर जो बैटरी रिक्वायरमेंट है वो फिक्स है।
सर अगर सर ब्लास्ट ही होगी तो फिर वो चार्ज ही नहीं कर पाएंगे कभी फिर।
क्या, क्या, क्या नहीं करेगा
सर अगर सर अगर डायरेक्ट एसी दे दिया, सर अगर डायरेक्ट एसी दे दिया
प्रियांशी दीदी ऑन है हाँ है, है।
बेटा? अपना माइक बंद रखिए अगर कोई क्वेश्चन नहीं पूछना है तो। हाँ हाँ, चार्ज नहीं करेगा, चार्ज नहीं करेगा, और हो सकता है उससे कोई नुकसान भी आपको पहुंच जाए, ठीक है, उसके अप्लायंसेस को, अप्लायंसेस को नुकसान पहुंच जाता है और बहुत सारी दिक्कतें होती हैं।
सर ब्लास्ट हो सकती है बैटरी।
तो
सर वो कभी दो, दोबारा चार्ज करने लायक बचेगा ही नहीं।
हाँ हाँ, वही चीज़, वही तो बोल रहा हूँ। तो ये, ये चीज़ को ध्यान में रखना है हमको कि क्या, कि ये जो अप्लायंसेज होते हैं उनसे, उनके साथ अगर कोई सेंसिटिव अप्लायंस बनाया जा रहा है जो कि ये फ्लक्चुएशन झेल नहीं पाएगा, बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, तो उसमें फिर वो कन्वर्टर भी लगे होते हैं कि वो कन्वर्ट करके डीसी देते हैं। हमारे घर में maximum appliances, even washing machine है आपकी, और उसमें भी लगा होता है, इवन मिक्सर ग्राइंडर्स कई तरह के इस तरह के आते हैं, उसमें भी लगा होता है। तो कई सारे अप्लायंसेज में वो पहले ही दे देते हैं, कन्वर्टर लगा होता है उसमें। हाँ बेटा,
सर हम लोग वो फ्लक्चुएशन देखने के लिए सर हम ट्यूबलाइट में स्लो मोशन कैमरा लगा सकते हैं, स्लो मोशन कैमरा दिख सकता है फ्लक्चुएशन करंट का।
तो ये, हाँ, तो ये क्लियर हो गया, सबको समझ में आ गया है ना।
Sir, what type of current do hydroelectric power plants में?
बस दो तरह की, एसी डीसी बताया तो, वहाँ एसी करंट होगी, पावर प्लांट में जो होगी एसी करंट होगी। पावर प्लांट डीसी भी होता है, ठीक है, डीसी पावर प्लांट भी होता है, लेकिन वो बहुत कॉस्टली पड़ता है, वहाँ पे ट्रांसमिशन लाइन, मतलब ट्रांसमिशन में बहुत सारा लॉस हो जाता है। तो बहुत चीज़ें हैं उसमें, हिस्ट्री पे हमने एक वीडियो पूरा रिकॉर्ड किया है इलेक्ट्रिसिटी का, उसको शेयर कर देंगे, उसको देखना, उसमें पूरी हिस्ट्री बताई गई है।
सर आप देख सकता है।
हम्म, चलिए आगे चलते हैं और ओम्स लॉ देखते हैं। देखिए ओम्स लॉ क्या है, ध्यान से सुनिए। देखिए आपको पता है कि, अ, बड़ी बैट, आप, आप सब जानते हैं कि भाई बड़ी बैटरीज में, जैसे छोटी बैटरी है, मोबाइल की बैटरी है या और कोई छोटी बैटरी है, अगर आप उसमें प्लस माइनस में हाथ लगा भी देना तो आपको शॉक नहीं लगने वाला है कोई। या सेल है, हम ऐसे सेल को हाथ में पकड़ लें तो क्या हमारे हाथ पे शॉक लगता है? नहीं लगता है, है ना। लेकिन अगर यही काम अगर बड़ी बैट-, बड़ी बैटरी के साथ करोगे ना, बड़ी बैटरी का तुमने नेगेटिव और पॉजिटिव पकड़ लिया तो तुम्हें शॉक लगेगा, ठीक है। बड़ी बैटरी शॉक क्यों देती है, क्या रीज़न है उसका, चलो समझते हैं।
ठीक है, देखिए ध्यान से, ये आपको पता है ये एक बल्ब है, ठीक है, इसमें हमने क्या क्या लगाया हुआ है, वायर लगाया हुआ है, ये स्विच लगा हुआ है, और ये क्या है, ये पोटेंशियल डिफरेंस देने के लिए बैटरी लगाई हुई है हमने। अब अगर हम स्विच और साथ में हमने इसमें कितना वोल्टेज आ रहा है उसको मेजर करने के लिए क्या लगाया है, वोल्टेज, हाँ ठीक है, वोल्टेज को मेजर करने के लिए, जैसे कि हमने अभी आपको पीछे दिखाया था, फिर से दिखाते हैं कि यहाँ पे भी हम वोल्टेज को मेजर कर सकते थे। देखिए ध्यान से, अब ये हमने बैटरी लगाई है, अगर आप ये पता करना चाहते हैं कि ये बैटरी में कितना पोटेंशियल डिफरेंस है, कितने पोटेंशियल डिफरेंस की बैटरी है, कितना एनर्जी दे रही है इलेक्ट्रॉन को, तो हम यहाँ से वोल्ट मीटर लेंगे। देखो ध्यान से, ये वोल्ट मीटर है, ये आप एक एंड पे लगाइए बैटरी के और ये दूसरे एंड पे, बताइए कितना दे रहा है रेटिंग,
Nine
9 वोल्ट। इसका मतलब, इसका, इसका मतलब, इसका मतलब बेटा इसमें से निकलने वाला हर एक इलेक्ट्रॉन कितनी एनर्जी लेकर निकल रहा है,
Sir, 9 joule.
शाबाश, 9 जूल, बिल्कुल। अच्छा, अगर हम ये पता करना चाहते हैं कि इसमें करंट कितना फ्लो हो रही है, तो वो भी आपके पास एमीटर है, ठीक है, क्या है ये आपके पास एमीटर है, यहाँ से पता कर सकते हैं। तो एमीटर को हम यहाँ ले जाएंगे, कहीं पे भी रख दीजिए आप, ठीक है, एमीटर में आपको करंट वायर में कहीं पे भी आप लगा दीजिए उसको, और आपको करंट कितना है, कितने एम्पियर की करंट है, 0.9 एम्पियर की, ठीक है।
0.9.
और, और पता है ये बदलेगा नहीं, कहीं पे भी ले जाइए, इसको हम यहाँ पे ले जाते हैं, देखो अभी भी सेम दिखा रहा है आपको, हर जगह करंट तो सेम ही रहनी है, करंट नहीं बदलने वाला है, ठीक है, करंट की वैल्यू आपको हर जगह सेम दिखाएगा ये, ये देखिए। तो करंट के लिए आप एमीटर से आ, पता कर सकते हैं कि करंट कितनी फ्लो हो रही है, और वोल्ट मीटर आपको बताएगा वोल्टेज कितना है। हाँ बेटा,
Sir cell का सर सेल के अंदर भी वो पॉइंट नाइन ही होगा।
हाँ हाँ, करंट तो सब जगह सेम होगी, रख दो, ठीक है।
Okay sir.
Sir, I was having a query.
हाँ बेटा,
Sir, I'm asking that if we like put the voltmeter on the wires only, so then what it will be constant or it will change?
चलो अच्छा है। देखिए यहाँ पे ये कह रही हैं कि वोल्ट मीटर को हम वायर पे रख देते हैं, सुनो ध्यान से, ये रख दिया हमने वायर पे, क्या दिखा रहा है,
Zero voltage.
Zero. क्यों? रीजन है, रीजन है, रीजन ये है कि आपने एक ही साइड पे देखो, बैटरी का एक ही एंड कनेक्टेड है ना यहाँ पे, अगर आप एक एंड यहां रखें, एक एंड यहां रखें, अब क्या दिखा रहा है, 9 वोल्ट।
Nine voltage.
तो अगर वायर पे भी लगाना है तो मेक श्योर कि एक एंड इधर हो, एक एंड इधर हो, क्लियर है बेटा। अब ये कहीं पे भी लगाओ, ऊपर ले चलते हैं, चलो क्या यहां भी वही शो करेगा? बिल्कुल शो करेगा, 9 वोल्ट, क्लियर है। एंड मेक श्योर करो कि एंड दोनों अलग अलग लेने हैं आपको, एक ही एंड पे चले जाओगे तो पोटेंशियल डिफरेंस जीरो हो जाएगा ना वहां पे, वहां पे तो कोई डिफरेंस है ही नहीं पोटेंशियल्स का।
Sir
हाँ बेटा,
sir अगर बल्ब पे लगाना चाहें हम लोग तो?
हाँ हाँ बल्ब पे लगा देते हैं, ये लीजिए, है 9 वोल्ट।
Yes sir.
हाँ, सिंगल एक साइड पे नहीं करेंगे, बस दोनों साइड पे होना चाहिए, ठीक है, दोनों पोटेंशियल्स को इंक्लूड करके चलना है हमें। चलिए आगे चल।
Sir
हाँ
इसमें इसमें क्लॉक नहीं चलाते।
हाँ बेटा,
वर्चुअल लैब कैसे यूज़ करेंगे?
आवाज़ बहुत स्लो आ रही है, मुझे सुनाई नहीं दे रहा सही से क्या पूछ रहे हैं।
वर्चुअल लैब जो आपने सर शेयर की है उसको कैसे यूज़ करेंगे?
ये कौन बच्चा है, मैं रिमूव कर रहा हूँ, पवनी नाइन डी, बेटा बंद करिए माइक वरना रिमूव हो जाएंगे। अगर क्वेश्चन नहीं पूछ रहे तो बंद करिए। हाँ, ये कौन है? 0384। कोई बच्चा अगर अपने नाम के अलावा किसी नंबर से दिखता है तो उसको ग्रुप से हम भी परमानेंट रिमूव कर देंगे। ये बात हम कई बार बोल चुके हैं आप लोगों को कि आपको अपने नाम से जुड़ना है, कोई नंबर वंबर नहीं है, कोई मोबाइल का नेम नहीं है। 038443C24 हम रिमूव कर रहे हैं, आप दोबारा क्लास में आ नहीं पाओगे अगर आप रीनेम नहीं करते हो तो। रीनेम करिए, अगर आप पढ़ने के लिए आए हैं तो आप रीनेम करिए, अपना नाम लिखिए और उसके बाद आप क्लास में रह सकते हैं। ठीक है, रीनेम करिए अपना नाम। हाँ बेटा, क्या पूछ रहे थे श्रेयस, बताओ। हम्म, शिवांश क्या पूछ रहे थे? श्रेयस, हाँ।
सर सर मैं ये पूछ रहा था कि जो आपने सर वर्चुअल लैब शेयर की है उसको मैंने सर खोला है, लेकिन सर उसको यूज़ कैसे करेंगे?
हम्म, हम्म, हम्म। तो अभी तुम्हें खोलना जरूरी है उसको, मतलब अभी क्लास में रह के क्लास में जो समझाया जा रहा है उसको देखना चाहिए। तुमने वर्चुअल लैब खोल दी तुरंत वहां से, है ना? तुम्हें अभी वर्चुअल लैब चलानी है या क्लास करनी है, बोलो? फिर तो क्लास करो ना पहले। वर्चुअल लैब कैसे चलानी है वो भी क्लास में ही पूछना है उनको अभी भी। देखिए ध्यान से पहले, तो हमने क्या किया, कहाँ तक पहुंचे थे हम लोग कि हमने एक बैटरी ले ली और हमने यहाँ पे क्या लगाया था, वोल्ट मीटर। अभी हमने आपको बताया वोल्ट मीटर किस काम आता है, वोल्टेज को मेजर करने के लिए। तो वोल्ट मीटर आप कहीं पे भी लगाइए, लेकिन दो, दोनों एंड्स को हमें इंक्लूड करके चलना पड़ेगा, ठीक है, ध्यान इस बात का रखना है। अब हमने क्या किया, एक एमीटर लगाया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अलग-अलग रीडिंग्स लेने जा रहे हैं। देखिएगा ध्यान से, वोल्ट मीटर है, एमीटर है। अभी फिलहाल कितना रीडिंग दे रहा है एमीटर, कितना करंट शो कर रहा है हमको, हाँ, और वोल्ट मीटर इसका मतलब इसमें जो बैटरी लगी है वो 1.2 वोल्ट की है, ठीक है, क्लियर है।
Zero point two.
अब हमने क्या कर रहे हैं, हम देखिए यहाँ पे अभी एक ही सेल लगाया है हमने, पोटेंशियल डिफरेंस इज 1.2 and the current is 0.2।
Zero point two.
हम बढ़ा रहे हैं, देखिए ध्यान से, दो कर दिया हमने, दिख रहा होगा, उसको मैं नीचे कर देता हूँ, हाँ दो कर दिया हमने। देन द रीडिंग, रीडिंग जो है वो 2.4 हो गई, ये 0.4 हो गई, ठीक है। अब हमने सेल बढ़ा के 3 कर दिए, देखिए ध्यान से, सेल 3 हो गए, रीडिंग भी चेंज हो गई, ठीक है, 3.6 एंड 0.6 एम्पियर। आपको एक पैटर्न दिख रहा होगा, है ना, एक पैटर्न दिख रहा होगा।
सर प्रोपोर्शनल राइज हो रहा है।
हाँ, पैटर्न ये है, देखिए हम अगर ग्राफ बनाएं इसका एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे, तो वो ग्राफ क्या आएगा, हमें साफ साफ दिख रहा है कि वो हाँ, अभी यहाँ पे बना के भी देख लेते हैं हम लोग।
सर स्ट्रेट लाइन लगा रहा है सर स्ट्रेट लाइन आई है।
देखिए ये ग्राफ में हमने क्या क्या लिया है पहले ये बताइए। वाई एक्सिस पे क्या लिया है, एक्स एक्सिस पे क्या लिया है हमने, वाई पे लिया है हमने करंट और एक्स एक्सिस पे वोल्टेज है, ठीक है। हाँ, तो अब हम अगर इसका ग्राफ बनाते हैं तो क्या आ रहा है, देखिए 1.2 का वोल्टेज है और 0.2 एम्पियर की करंट है। तो 0.2 एम्पियर की करंट जब फ्लो हो रही है तो वोल्टेज कितना है, यहाँ पे नीचे वैल्यूज गड़बड़ लिखी हुई है ऐसा लग रहा है, चलिए तब भी सही कर सकते हैं हम लोग। 1.2 ये हुआ ना भाई, 1.2 यही है ना, ये देखिए
सर वन पॉइंट फोर होगा।
दो सर उससे पहले वाला है सर, उससे पहले वाला 1.4।
उससे पहले वाला है सर, उससे पहले वाला है सर। इसमें पाँच।
पहले वाला है।
डिमार्केशन सर 1.2 से पहले होगा।
यस सर फर्स्ट
वन पॉइंट,
तो पहला डॉट सर
वाला सर वन के बाद होगा।
अरे ये यहाँ पे ही तो आएगा।
फर्स्ट। नहीं सर, सर पहला डॉट होगा ना वन और टू के
हाँ
सर नीचे आप गलत बना रहे हैं सर, आएगा वही सर।
बीच में। सर फाइव डिमार्केशन है सर, इसलिए point two point.
Yes sir, five है, पॉइंट टू हो जाएगा।
नहीं समझ में आ रहा तुम लोग क्या कह रहे हो।
सर पॉइंट टू की डिमार्केशन है सर, एक एक पॉइंट सर एक डिमार्केशन
सर जहाँ आपने बनाया उससे पहले वाली। यस सर, उससे पहले वाले बना दीजिए।
जस्ट पहले
अच्छा अच्छा ठीक है, ठीक, गॉट इट, गॉट इट। मतलब ये जो डेविएशंस हैं वो पॉइंट टू की गैपिंग पे लिए गए हैं, ठीक है।
Yes sir.
यस सर, यही है।
हाँ हाँ, मुझे लगा कुछ और कह रहे हो। देखिए ध्यान से, ये आपका यहाँ से देखिए, ये वन है, ये वन पॉइंट टू होगा ये वाला ना, और ये यहाँ से आएगा तो ये कहाँ मिल रहा है आके आपका, ये यहाँ मिल रहा है।
यस सर।
अगला पॉइंट कहाँ मिलेगा हमें, पॉइंट फोर है तो टू पॉइंट फोर है, टू पॉइंट फोर तो यही वाला होगा और पॉइंट फोर ये है, तो हम ऐसे आगे चलेंगे, ये कहाँ मिल, मिल रहा है हमें, ये यहाँ मिल रहा है, ये देखिए।
Yes.
अगला पॉइंट थ्री पॉइंट सिक्स, ठीक है, थ्री पॉइंट सिक्स का मतलब ये वाला हो गया, और उधर क्या है पॉइंट सिक्स, पॉइंट सिक्स ये वाला हो गया।
थ्री पॉइंट सिक्स पे होगा।
इधर ले चलिए और इधर से ऊपर चलेंगे हम तो यहाँ मिल जाएँगे, ठीक है। तो अब ये लाइन आपको साफ साफ दिख रहा है, यहाँ से मिलाइए, स्ट्रेट लाइन जा रही है, है ना, स्ट्रेट लाइन, ठीक है।
Yes.
तो ये ग्राफ, स्ट्रेट लाइन ग्राफ ये दिखाता है कि जो ये y और x एक्सिस की जो भी क्वांटिटीज हैं दे आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। हाँ बिल्कुल ठीक है।
Yes.
तो ये आपको देखिए सबसे पहले यहाँ पे मिला, सेकंड ये था जो हमने मिलाया था, थर्ड ये है आपका, ठीक है।
Yes sir.
ये आपकी स्ट्रेट लाइन मिल गई थी आके, क्लियर है इतना। वैसे उनको वी आई बनाना चाहिए था, आई वी यहाँ पे मुझे लगता है मिस्टेक हुई है। चलिए, तो स्ट्रेट लाइन आपको दिखा रही है क्या कि पोटेंशियल डिफरेंस इंक्रीज कराओगे तो क्या बढ़ेगा, करंट बढ़ जाएगी, इंक्रीज करेगी, सेम थी, ठीक है, क्लियर है।
Potential
तो अब आप अगर ये देखिए, इसके बारे में एक्सपेरिमेंट किया था जॉर्ज साइमन ओम, एक जर्मन साइंटिस्ट थे, 1827 में उन्होंने ये एक्सपेरिमेंट किया था कि उन्होंने देखा कि जैसे जैसे हम पोटेंशियल डिफरेंस को इंक्रीज करते हैं वैसे वैसे करंट भी इंक्रीज करती है। तो ओम्स लॉ ये कहता है कि current flowing between any two points of a conductor is directly proportional to the potential difference between the two points. ये जो ओम, जॉर्ज साइमन ओम साइंटिस्ट थे, इनके एक्सपेरिमेंट के बाद इस नाम पे ही, इसी नाम पे पड़ गया वो ओम्स लॉ, मतलब उस लॉ को ही हम ओम्स लॉ बोलने लगे। क्लियर है?
चाहिए नहीं।
ये तो पहले ही रखी हुई है, अभी किसी ने नहीं पी है।
अभी नहीं पी, पीनी नहीं थी।
हम्म, चेंज कर दो, चेंज कर दो, मुझे लग रहा है ठंड हो गई, ठंडी हो गई होगी। हाँ ठीक है, तो ओम्स लॉ बोलते हैं हम। अब वैलिड कब है ये, ध्यान रखना इस बात को। अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है, टेम्परेचर को वेरी कराएँगे तो ओम्स लॉ डिस्टर्ब हो जाएगा, ठीक है, वहाँ पे फिर वेरी कर जाएँगी रीडिंग्स उसकी। तो ओम्स लॉ क्या है, आई या V directly proportional to I, ठीक है, या कुछ भी बोल सकते हैं दोनों में से।
ठीक है। तो अब ये जब प्रोपोर्शनलिटी साइन हटता है तो यहाँ पे एक कांस्टेंट आ जाता है आर, ठीक है। आर क्या है?
Sir resistance
आर है प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट जिसका नाम है रेजिस्टेंस, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि V directly proportional to I तभी रहेगा जब आर कांस्टेंट हो, आर ना बदले। अगर आर बदलने लग गया तो फिर वी बढ़ाने से आर आई वैसे वैसे नहीं बढ़ेगा, कुछ अमाउंट ऑफ we consume हो जाएगा आर को ओवरकम करने में भी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आई, ये फॉर्मूले बन जाते हैं सारे इससे आके। वी अगर कांस्टेंट, अब ये चीज़ सब ध्यान से सुनिए, ध्यान से। सबसे पहला हमने क्या बताया था, आर अगर कांस्टेंट है then V is directly proportional to I, और वो किसने किया था, ओम ने, ठीक है, जॉर्ज साइमन ओम ने। उसके बाद ये फॉर्मूला बना V upon are. अगर हम we constant कर देते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस नहीं बढ़ाते, कम करते हैं, एक रख लेते हैं, अगर if V is constant, ध्यान से सुनो, तो फिर आर बढ़ाएँगे तो आई क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, क्योंकि they are inversely related. Clear है? तो आई के साथ क्या होने वाला है, आई कम हो जाएगा। क्लियर है? तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर हम वी को कांस्टेंट कर लें या उसको वन मान लें तो I is inversely proportional to R, ठीक है, क्लियर है इतना। तो रेजिस्टेंस क्या है, एक प्रॉपर्टी है मटेरियल की जो कि करंट फ्लो को अपोज करती है, रुकावट है, ठीक है। जैसे पानी है, पानी फ्लो कर रहा है पाइप में, पाइप में आपने बहुत सारे कंकड़ पत्थर भर दिए, वो सब क्या है उसके लिए, रुकावट है, रेजिस्टेंस है, ठीक है। उसी तरह से करंट फ्लो हो रही है वायर में, वहाँ पे भी रुकावट होती है। एसआई यूनिट क्या हो गई, उन्हीं के नाम पे पड़ गई है, ओम साइंटिस्ट थे, उन्हीं के नाम पे रेजिस्टेंस की यूनिट ओम पड़ गई। अब क्या पूछ रहा है क्वेश्चन, ध्यान से सुनो। Why don't we get an electric shock with a small cell but do get one from a big one, ठीक है, बिग बैटरी से हमें लग जाती है। उसका रीजन क्या है, <clears throat> उसका रीजन क्या है, एक छोटी बैटरी से नहीं लग रही है,
ओवर करंट फ्लो करती है, ज़्यादा करंट फ्लो करती है उससे।
हाँ क्यों, उसका पोटेंशियल डिफरेंस ज़्यादा है उसका, हाँ शाबाश, वोल्टेज ज़्यादा है, पोटेंशियल डिफरेंस ज़्यादा है, तो पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से ऐसा हो रहा है।
Sir voltage ज़्यादा है।
देखिए यहाँ पे लोअर पोटेंशियल, यहाँ पे लार्जर पोटेंशियल है, ठीक है। तो ये आपको पता है ये स्मॉल करंट देगा उसी की वजह से, और ये ज़्यादा करंट आपके अंदर से पास करा देगा। लार्जर पोटेंशियल का मतलब क्या है, लार्जर करंट, ठीक है, मतलब क्या है, शॉक, बड़ा शॉक लगेगा आपको, ठीक है। तो रेजिस्टेंस के बारे में हमने क्या देखा, ये कैसे आती है, रेजिस्टेंस कैसे पैदा होती है, कोई बताएगा रेजिस्टेंस कैसे आती है? चलिए अच्छा, कैसे
अब जब करंट
सर फ्री इलेक्ट्रॉन्स जब इलेक्ट्रॉन का पाथ अपोज करते हैं तब।
आती है, हाँ चलिए आगे देखेंगे। अभी अभी तक जो देखा उसको जल्दी से एक बार रिवाइज कर लें। ओम्स लॉ क्या कहता है, current flowing through a conductor is directly proportional to the potential difference across its ends. दूसरा क्या कहता है, मैथमेटिकली हमने ये सब भी देखा, V directly proportional to I और V is equal to I R where R is the resistance. Resistance क्या है, property of a conductor to resist the flow of charges of current, ठीक है। और एसआई यूनिट होती है ओम। इतना हम देख चुके हैं। अब हम लोग देखेंगे कौन-कौन से फैक्टर हैं जो जिन, जिनसे रेजिस्टेंस जो है अफेक्ट होती है, कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो इसको अफेक्ट करते हैं, कम करते हैं, ज़्यादा करते हैं। हाँ हाँ आप लोग पढ़ चुके हैं।
Sir cross section of the Area of a wire.
देखिए करंट रेजिस्टेंस की मेन प्रॉपर्टी है वो करंट को अपोज करने के लिए बनी है, ठीक है, करंट को अपोज करेगी। रीजन क्या है उसका? रीजन है कोलिजन्स, ठीक है। कोलिजन्स आपको पता है इलेक्ट्रॉन जब अंदर मूव कर रहे हैं तो वो आपस में भी टकराते हैं और जो पॉजिटिव आयन्स हैं उनसे भी टकराते हैं। पॉजिटिव आयन है ना जिनसे वो निकल गए थे बाहर, तो उनसे भी टकराते हैं। तो सबसे पहली चीज़ लेंथ है, लेंथ है जिस पे ये डिपेंड करती है। अब देखिए एक क्रॉस सेक्शन, एक हमने एक वायर ले लिया है एल लेंथ का है, ठीक है, एक दूसरा वायर ले लिया है जिसकी लेंथ टू एल है। अब आपको पता है क्या रेजिस्टेंस दोनों में सेम होगी?
No sir.
नहीं, इसको ऐसे समझ सकते
No, No, sir. The 2L will have more resistance.
To L में इसलिए ज़्यादा होगी क्योंकि जब देखो हम भी चल रहे होते हैं ना, पतला रास्ता होता है तो हम क्या चाहते हैं वो रास्ता खत्म हो जाए, चलता रहे पतला रास्ता, गाड़ी चला रहे हैं खत्म हो जाए ना, हम चाहते हैं खत्म हो जाए।
सब बड़े
अगर वो रास्ता जितना लंबा होता जाएगा हमें उतनी दिक्कत होगी ना चलने में उसमें।
Yes.
Yes sir.
हाँ, तो वही है, इलेक्ट्रॉन क्या चाहेगा, अगर उसको रेजिस्टेंस हो रही है किसी रास्ते पे तो वो चाहेगा कि वो रास्ता खत्म हो जाए जल्दी से, है ना, छोटा हो जाए। वो रास्ता जितना लंबा होता चला जाएगा तो वो उतना ही रेजिस्टेंस बढ़ती चली जाएगी। बोलो बेटा क्लियर है? कई बच्चों को इसमें कंफ्यूजन होता है कि अगर लेंथ बढ़ा देंगे तो रेजिस्टेंस कैसे बढ़ जाएगी, सेम रहनी चाहिए।
Yes sir.
सेम नहीं रहती है क्योंकि वो कोलिजन्स बढ़ते चले जाएंगे। हम्म, ठीक है, तो आपको पता है। <clears throat> दूसरे पे आते हैं। दूसरी चीज़ देखिए, एक वायर लिया हमने, उसकी एक कोई थिकनेस है मान लो डी, ठीक है, एक दूसरा वायर ले लिया, उसकी थिकनेस बड़ी है, टू डी होगी ये, मतलब ठीक है, इसकी थिकनेस मान लेते हैं टू डी है, ठीक है। तो, तो ये तो खैर ऑब्वियस है, आपको पता है चौड़े रास्ते में गाड़ी चलाना ज़्यादा आसान है, है ना, सेम रेजिस्टेंस नहीं होगी, क्लियर है,
The 2D, 2D will have less
2D will have less resistance sir, because there is more
Sir two D
ठीक है।
space to move.
तो रेजिस्टेंस लेंथ पे डिपेंड कर रही है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट थिकनेस पे डिपेंड कर रही है, ठीक है, थिकनेस यानी cross section.
The number of collisions will be reduced in 2D.
हाँ हाँ, वो तो अभी देखेंगे हम लोग, वाई इसका अभी हमें आंसर भी करना है, ऐसा क्यों हो रहा है। चलिए चलते हैं, ठीक है। रीज़न क्या है रेजिस्टेंस का बताया था हमने। सबसे पहली चीज़ देखिए, आप लोग जब भी आपसे कोई क्वेश्चन करता है ना, precise answer to the point answer देना बहुत ज़रूरी है। रीज़न है कोलिजन, सिंपल रीज़न है कोलिजन, ठीक है। कोलिजन की वजह से देखिए कोलिजन ऐसे ही होते रहते हैं अंदर, ये जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो वाइब्रेट करते हैं, दे कॉन्टिन्यूसली वाइब्रेट, ठीक है। अब वाइब्रेट करते रहते हैं, वाइब्रेशन की वजह से ही आपका, आप देखिए यहाँ पे लेंथ है इसकी, हमने एल लेंथ ले लिया। अब अगर वायर की लेंथ आप बढ़ाएंगे तो कोलिजन बढ़ते चले जाएंगे, आपको ज़्यादा एटम्स मिलेंगे आगे कोलाइड करने के लिए, है ना, तो रेजिस्टेंस भी बढ़ जाएगी। बोलो बेटा इतना क्लियर है सबको?
Yes sir.
हाँ, अब देखिए, ये देखिए लेंथ बढ़ा दी हमने, अब देखो लेंथ बढ़ा दी तो कोलिजन बढ़ गए, उतने ही मॉलिक्यूल और मिल गए आपको आगे।
Yes, sir.
हाँ, तो ये ऐसे आपकी जो रेजिस्टेंस है वो बढ़ जाती है। लेंथ आपने डबल की, आपके कोलिजन टू एक्स हो गए, Consequently they your resistance भी टू एक्स हो गई, ठीक है।
Collection 2x.
तो रेजिस्टेंस बढ़ेगी, वायर लेंथ बढ़ जाएगी तो रेजिस्टेंस भी बढ़ जाएगी। तो रेजिस्टेंस डायरेक्टली रिलेटेड है वायर लेंथ से, पहली चीज़ हमने देखी। अब आते हैं एरिया वाले पे। ये देखिए दो वायर हैं, ठीक है, थिकनेस क्रॉस सेक्शनल चीज़ देखते हैं, ए एंड बी, ठीक है। ए का ए क्रॉस सेक्शनल एरिया कुछ है, इसका टू ए है, इसका ए है, ठीक है। तो आपको पता है, देखो किसमें इलेक्ट्रॉन ज़्यादा आसानी से मूव कर रहे हैं, दिख भी रहा है आपको,
Sir B में।
हम्म, बी में, बी में ज़्यादा स्कोप है, ज़्यादा एरिया है, आसानी से मूव कर सकते हैं, कोलिजन उसके कंपैरिजन में कम होंगे, ठीक है।
सर दूसरे वाले में।
तो मोर रूम है इलेक्ट्रॉन्स के लिए, लेस कोलिजन होंगे, ठीक है। तो एरिया बढ़ाएँगे रेजिस्टेंस कम हो जाएगी, सिंपल चीज़ है, क्लियर है। क्रॉस सेक्शनल एरिया अगर आप डबल करते हैं तो रेजिस्टेंस आधी हो जाएगी, है ना। कोलिजन और रेजिस्टेंस दोनों हाफ हो जाएँगे अगर आप क्रॉस सेक्शनल एरिया को डबल कर देते हैं। देखिए हमने डबल किया था यहाँ पे, ये देखिए, तो जो रेजिस्टेंस है वो हाफ हो जाएगी, ठीक है। तो वो इन्वर्सली रिलेटेड होता है। अगर हम दोनों फॉर्मूले को, पहला ये फॉर्मूला है, दूसरा फॉर्मूला ये था, ती दोनों को क्लब करते हैं, क्लब करेंगे तो कुछ ऐसा बन के आएगा आपके सामने, है ना। Resistance is directly proportional to length and inversely proportional to area, clear है। अब अगर हम प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटाते हैं तो क्या आएगा, एक कांस्टेंट आएगा।
Sir rho.
हाँ हाँ,
Sir, resistivity. Sir, resistivity.
Resistivity आती है।
तो ये आ गया आपके पास रो, है ना। रो, रो क्या है, कांस्टेंट है, और प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट इसको बोला जाता है।
ओम मीटर्स में। Resistivity.
क्या बोला जाता है, प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट बोला जाता है।
Proportionality constant.
इसको हम रेजिस्टिविटी से, हाँ रेजिस्टिविटी, हाँ रेजिस्टिविटी, और इसको बोलते हैं रो, ठीक है।
Resistivity is in ohm meters.
तो रेजिस्टिविटी चेंज करती है जब आप मटेरियल चेंज करेंगे, ठीक है। कॉपर के वायर की अलग होगी, सिल्वर की अलग होगी, एल्यूमिनियम के वायर की अलग होगी, आयरन के वायर की अलग होगी, हैं
No, silver has the least resistivity. Silver has the least resistivity.
Silver has the least resistivity.
क्या बेटा है, कई लोग बोलते हैं, एक, एक बच्चा बोले तो समझ में आया क्या बोल रहे हैं आप लोग, क्या बोल, हाँ बिल्कुल ठीक है।
Sir, silver has the least resistivity.
अब ये डिपेंड किस पे नहीं करती है, ध्यान से सुनो, साइज ऑफ द वायर पे डिपेंड नहीं करती है, शेप ऑफ द वायर पे डिपेंड नहीं करती है, ध्यान से सुने सही बच्चे, ठीक है। किस पे डिपेंड करती है तो पता है, किस पे डिपेंड नहीं करती है, ठीक है। तो रेजिस्टिविटी के बारे में क्या देखा हमने कि मेजर क्या है ये, इसको ध्यान से देखो, रेजिस्टिविटी क्या है, measure of a given material to oppose electric current. उस मटेरियल की अपनी इनहेरेंट प्रॉपर्टी होती है, इनबिल्ट होती है, ठीक है। तो वो हेरिडेटरी है, ऐसा बोल सकते हैं, कॉपर लेकर आया है वो, कॉपर का है, इस ये उस यही, अ, वजह है कि उसकी रेजिस्टिविटी है उसके अंदर पाई जाती है। ना वो उसकी थिकनेस पे डिपेंड करती है, ना वो उसकी लेंथ पे डिपेंड करती है, उसके मटेरियल पे डिपेंड करती है। क्लियर है? तो रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी के बीच में डिफरेंस देख लेते हैं क्या है। रेजिस्टेंस मटेरियल पे डिपेंड करता है या नहीं? अरे बताओ, करता है,
No, sir. Yes.
करता है।
करता है ना।
Yes, sir.
Yes sir.
Resistance.
रेजिस्टेंस लेंथ पे डिपेंड करता है, हाँ करता है।
Sir.
एरिया पे, थिकनेस पे करता है, करता है, बिल्कुल ठीक है। रेजिस्टिविटी पे आ जाते हैं।
Resistivity depends on
रेजिस्टिविटी क्या मटेरियल पे डिपेंड करती है?
Yes, sir.
यस। शेप पे डिपेंड करती है?
No, sir.
No, sir.
नहीं करती है, ठीक है। क्या साइज पे डिपेंड करती है?
No, sir.
नहीं करती है, ठीक है।
No sir.
तो <clears throat> R is equal to rho L upon A, ये आया फाइनली फॉर्मूला हमारे पास। गुड कंडक्टर्स जिनकी रेजिस्टिविटी क्या होगी, लो होगी, है ना, और जो बैड, बैड कंडक्टर होंगे उनकी रेजिस्टिविटी हाई होगी। और इन्होंने दोनों जगह गुड गुड दे दिया सबको, ठीक है। ये क्या है, ये है बैड कंडक्टर्स, हाँ
Sir poor.
Sir, insulators.
ठीक है, हाँ ठीक है, ठीक है।
Insulators. Sir plastics.
Best conductor,
Silver.
Best conductor, हाँ
Silver.
Silver.
सिल्वर, ठीक है, बेस्ट कंडक्टर जी, ठीक है, हाँ Second best conductor,
At room temperature. Silver at room temperature.
Sir, copper.
Copper. Copper.
Sir, then aluminium.
हम्म, बिल्कुल। अरे ये देखिए कुछ मटेरियल्स हैं उनकी रेजिस्टिविटी दे रखी है आपको।
Aluminium.
अगर ये टेबल याद हो जाए तो क्या बात है, मज़ा आ जाएगा। आप लोग याद करिएगा, धीरे धीरे याद करने की कोशिश करिएगा। ये टेबल अच्छी है और ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत काम आते हैं, इसमें से अगर डायरेक्ट क्वेश्चन आते
सर सर हट जाइए सर, मतलब फोटो ले
हाँ हाँ ले लो, अरे तो रिकॉर्डिंग मिल जाएगी तब ले लेना,
सर हो गया।
ठीक है। तो ये हमने देखा फॉर्मूला। अच्छा रो का फॉर्मूला यहाँ से क्या आएगा, रो का फॉर्मूला कैसे आएगा, इसके नीचे वन करके हमने क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो यही आएगा ना, ये इधर चला जाएगा R into A upon L, I नहीं है एल है ये, ध्यान रखना वो आई की तरह दिख रहा है, एल है।
R A by yes sir.
अच्छा अब इसकी यूनिट बनाएँगे तो क्या बनेगी बताओ, आर की ओम होती है, ए की मीटर स्क्वायर, ये मीटर मीटर कैंसिल हो जाएगा तो क्या बन गई, हाँ ओम मीटर, ठीक है, क्या आएगी, ओम मीटर, ओम मीटर। आर की रो की यूनिट हो गई ओम मीटर। क्लियर है, बताइए। अब देखो एक, एक एक्स्ट्रा चीज़ बताते हैं आपको, देखिए ध्यान से।
Sir लगाना है फोर
अगर हम V और I के बीच में ग्राफ बनाते हैं, किसके बीच में, वोल्टेज और करंट के बीच में ग्राफ बनाते हैं, तो हमें पता था स्ट्रेट लाइन मिली थी उनको ओम भाई साहब को, है ना, स्ट्रेट लाइन मिली थी, और ये थी, इसी को उन्होंने कहा था रेजिस्टेंस। बोलो ये रेजिस्टेंस था ना, रेजिस्टेंस कांस्टेंट है इसका मतलब, क्लियर है।
Yes sir.
Yes.
तो रेजिस्टेंस कांस्टेंट है। अगर अब आपको पता है रेजिस्टेंस के बारे में सब कुछ पता है, उसकी यूनिट पता है, वो किस पे डिपेंड करती है ये भी पता है। अगर हम इस ग्राफ को पलट देते हैं, पलटने का मतलब है आई इधर आ जाए, वी इधर आ जाए,
Sir.
और उसके बाद आपको स्ट्रेट लाइन मिले,
Conductance.
तो ये आपकी रेजिस्टेंस अभी भी रहेगी क्या?
No sir. Sir one upon R.
नहीं।
नहीं, ये जो ग्राफ होता है इसको कहते हैं कंडक्टेंस।
Yes sir, one upon R. Sir माहो
हाँ, ये ग्राफ है आर का, ये आर का ग्राफ नहीं, देखो जो ग्राफ निकल के आता है ना, वाई एक्सिस को एक्स एक्सिस से डिवाइड करके आता है, वी को आई से डिवाइड किया तब आर आया ना, देखो यहाँ पे ध्यान से जो लाइन आई, तो स्लोप हमेशा y डिवाइडेड बाई x होता है, y एक्सिस पे जो होगा उसको x से डिवाइड कर दो। अच्छा यहाँ पे जो स्लोप है अगर आप उसको पता करना चाहते हैं तो y को डिवाइड करिए x से, तो i अपॉन we, और i अपॉन वी आर नहीं होगा, वो तो वन अपॉन आर होगा ना।
One upon
हाँ, दिस इज वाई दिस, ये वन अपॉन आर है। क्लियर है? बोलो।
माहो
हम्म,
कंडक्टेंस की कोई डेफिनेशन नहीं होती।
कंडक्टेंस रेजिस्टेंस का उल्टा, जिस वायर की रेजिस्टेंस सबसे कम होगी उसकी कंडक्टेंस ज्यादा होगी, ऑब्वियस सी बात है, वाइसी वर्सा,
Yes sir.
Yes sir.
है ना। तो V I one upon R is called conductance, ठीक है। अच्छा, रेजिस्टेंस की यूनिट क्या थी? ओम, है ना? बोलो, अरे रेजिस्टेंस की यूनिट ओम थी या नहीं थी, बताओ।
Yes sir. Yes sir.
Yes sir.
हाँ, ये है कंडक्टेंस। कंडक्टेंस की यूनिट क्या थी?
महो।
इसकी यूनिट होती है महो, ठीक है। उल्टा कर दिया उसको, सब उल्टा कर दिया।
सर साइन भी उल्टा होता है।
इसका साइन होता है इस तरह और इनका साइन भी उल्टा कर दिया, इनको ऐसे लिटा दिया है, ये देखो,
Sir conductance resistance का उल्टा आता है और साइन वाइन सब उल्टा ही करता है।
सब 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 उल्टा कर दो।
एक्सक्यूज मी सर, सर जब हम लोगों ने स्टार्टिंग में ग्राफ बनाया था पर आपने सर वन अपॉन वी वाला ही ग्राफ दिखाया था रेजिस्टेंस के लिए।
हाँ, तो मैंने तो बताया था ना कि वो ग्राफ वहां पे गलत बनाया ना, उनको we upon we और आई का ग्राफ लेना चाहिए था, बोला तो था मैंने।
Okay sir.
हम्म, ठीक है, समझ गए ये चीज़, आगे चलें।
Yes sir.
हम्म, हम्म,
Yes.
Yes sir.
नेक्स्ट रिकैप कर लेते हैं जल्दी से। फैक्टर्स अफेक्टिंग रेजिस्टेंस क्या थे? लेंथ, दूसरा क्रॉस सेक्शनल एरिया यानी वन अपॉन ए, तीसरा था आगे क्या था? रेजिस्टिविटी, ठीक है, तीसरा मटेरियल पे डिपेंड करती है। तो ये फॉर्मूला आया था R is equal to rho L upon A, clear है? आर थी रेजिस्टिविटी आपकी,
Yes sir.
ठीक है। गुड कंडक्टर्स की रेजिस्टिविटी कम होती है, ध्यान रखना है, और बैड कंडक्टर्स की हम्म, ये पता है एम स्प्रिंट है यहाँ पे, बैड कंडक्टर होगा, ठीक है।
रो रो
यस, ये भी देख लिया हमने चार्ट भी। ए जी और सी यू ये वाइडली यूज्ड हैं, सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं ये, ठीक है। सिल्वर की देखिए आप one point five nine into ten raise to the power minus eight, कम से कम एक तो याद रखिए सिल्वर की, वन और कॉपर की भी। दूसरा कौन सा है? Copper one point six eight into ten raise to the power minus eight, दो याद रहेंगी बहुत है मुझे, मुझे लगता है वो ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलो भाई जल्दी आंसर दो।
10 to the power क्या थी पावर में?
Minus eight,
Eight minus eight.
Minus eight.
अरे वो रिकॉर्डिंग मिल जाएगी ना, उससे स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है।
Yes sir.
हम्म।
Sir, when length is doubled, sir, resistance is
Sir, by both.
है लेंथ को, लेंथ को डबल कर रहा है ना, तो लेंथ को डबल कर रहे हैं तो रेजिस्टेंस पे क्या असर पड़ने वाला है?
Sir,
लेंथ का रेजिस्टेंस का क्या लेना देना है?
Sir, it will increase. Sir, it will be
तो वो डायरेक्टली रिलेटेड है, तो वो भी डबल हो जाएगी।
Sir, two L हो जाएगा डबल।
हाँ, रेजिस्टेंस भी डबल हो जाएगी। रेडियस को डबल कर दिया है।
Sir, half. Sir, resistance will Half हो जाएगा
Half हो जाएगा।
अच्छा, रेडियस को डबल
रेजिस्टेंस।
Fourth हो जाएगी, वन फोर्थ।
रे, नहीं नहीं,
सर वन फोर्थ हो जाएगा।
स्क्वायर हो रहा है ना?
सुनो सुनो सुनो, सबसे पहले हम ये, सबसे पहले हम ये पता करेंगे कि जो जिस वायर को यूज कर रहे हैं वो किस शेप का है, उसका एरिया निकलता कैसे है।
सर वन फोर्थ हो जाएगा। हो जाएगा
तो वो कैसा है, वायर कैसा होता है, सिलेंडर। अरे यार सिलेंडर का होता है ना, सिलेंडर का होगा ना, तो सिलेंडर में एरिया आप कैसे, क्रॉस सेक्शनल एरिया सिलेंडर में पाई आर स्क्वायर से ही तो निकलेगा।
तो इसका मतलब आर स्क्वायर हो रहा है। तो इसका मतलब है अगर आर को आर ए जो है वो आर के डायरेक्टली रिलेटेड है, ऐसे समझो, ऐसे है ना, आर स्क्वायर के डायरेक्टली रिलेटेड है ए।
Yes, sir.
तो आर को अगर आप डबल करेंगे तो ए जो है वो फोर टाइम हो जाएगा ना।
Yes, sir.
Yes, sir.
हाँ, अब ए, अब यहाँ तक देखो कैसे अप्रोच करना है, ध्यान से सुनो, यहाँ तक आ गए। अब हम ए का और आर का रिलेशनशिप समझेंगे क्या होता है। तो हमें पता है कि आर इनवर्सली रिलेटेड होता है ए से, है ना।
Yes, sir.
तो अब अगर फोर ए हो गया है तो इसका मतलब ये जितनी क्वांटिटी से बढ़ेगा या उतने से कम हो जाएगा। तो अगर ये फोर से बढ़ गया है तो इसका मतलब है ये हो जाएगा कितना, are by four.
One by
Oh.
अब समझे?
One fourth.
Yes, sir.
हम्म, तो ऐसे बेटा स्टेप बाय स्टेप चलना है। सबसे पहले हमने क्या देखा, रेडियस का एरिया से रिलेशन क्या होगा। रेडियस का एरिया से रिलेशन मिल गया, वहाँ देखा कि अगर रेडियस को डबल करते हैं तो एरिया पे क्या असर पड़ता है, पता चला फोर टाइम हो जाएगा वो। अच्छा, फोर टाइम हो जाएगा तो अब आते हैं इनके इनके रिलेशन पे। इनका रिलेशन ये कह रहा है कि ये जितने से बढ़ेंगे ये उतने से कम हो जाएँगे, मतलब ये डबल हो गए तो ये हाफ हो गए, ये फोर टाइम हो गए तो ये वन फोर्थ हो गए। क्लियर है? हाँ ठीक है, आगे चलते हैं।
Yes.
नेक्स्ट है name the physical quantity of which the units are volt, coulomb, ohm, ampere.
Potential difference.
Voltage, current, voltage,
Volt के लिए क्या है? देखिए वोल्ट आपको पता है वोल्टेज की, ठीक है, वोल्टा के नाम पे पढ़ा था, सब पता है आपको हिस्ट्री पूरी।
Sir, voltage. Charge.
Coulomb Charge की होती है।
charge.
देन ओम किसका है? रेजिस्टेंस का है ना, ओम रेजिस्टेंस का है, ठीक है।
Resistance.
ओम, ओम के लिए ना लिख देना, ओम जो है सरनेम है जॉर्ज साइमन ओम का, कुछ लोग ये भी लिख सकते हैं कि ओम जो है वो सरनेम है जॉर्ज, जॉर्ज साइमन ओम का, तो वो रेजिस्टेंस की यूनिट है। एम्पियर किसका है?
Current.
करंट का है।
Many.
Next, in transferring 1.5 coulomb charge through a wire, 9 joule of work is needed. Find the potential difference across the wire.
Sir, 6 volt.
Six volts.
6 volt.
Six volt.
Six volts.
Volts, sir.
Potential, potential difference का formula V is equal to W upon Q है ना।
Nine upon one point five. Nine
9 जूल का काम कर रहे हैं, चार्ज है 1.5 का, ये जीरो जाएगा, 6 आएगा, 6
one point five. Nine upon fifteen.
Six volt.
वोल्ट। हाँ, next, a cell of potential difference of 12 volt is connected to a bulb. The resistance of filament of bulb when it glows is 24 ohm. Find the current drawn from the cell.
So one upon two amperes.
Sir, 0.5 ampere.
Point five amperes.
Sir, 0.5 ampere.
Five amperes.
Ampere.
Point five amperes.
0.5.
Yes, sir.
Yes, sir. Point five.
Current पूछ रहा था हमसे।
Equals to I R means I equals to V upon R.
करंट का फॉर्मूला ओम्स लॉ से आया था, V is equal to I R. I बनेगा V upon R.
I equals to V upon R.
Voltage है 12 वोल्ट,
Nine by twenty-four.
Sir, 12 volt upon
Twelve by twenty-four.
Sir one by two.
One by
Point five.
By two ampere या पॉइंट फाइव लिख सकते हैं इसको।
point five amperes.
देखो एम्पियर एम्प में लिखना है तो ऐसे लिखेंगे, बाकी कैपिटल ए सिर्फ कैपिटल ए बना सकते हैं।
Yes sir.
ठीक है, क्लियर है।
Sir filament क्या होता है?
हाँ, फिलामेंट होता है वो बल्ब के अंदर जो ग्लो करता है ना बेटा, बल्ब के अंदर, बल्ब के अंदर वो ऐसे लगा नहीं होता, ऐसे ऐसे करके बना होता है, ऐसे ऐसे, ये,
Straight type, straight type,
Yes sir.
straight type.
हाँ ये, ये होता है, ये फिलामेंट टंगस्टन का। हाँ, हम्म, हम्म।
Yes sir.
नेक्स्ट सिंबल्स देख लेते हैं, component of basic electrical circuit. तो वायर के लिए क्या यूज होता है, ये कुछ इस तरह का है। वायर के लिए ये ऐसे यूज करते हैं हम।
Arrows.
सेल के लिए हम ऐसे यूज करते हैं, है ना, सिंपल है।
Yes sir.
बैटरी के लिए हम यूज़ करते हैं ये देखिए, हाँ हाँ ठीक है। एसी के लिए हम कुछ ऐसा यूज़ करते हैं, ठीक है। एमीटर के लिए क्या यूज़ करते हैं, ये देखिए।
Sir circle.
वोल्ट मीटर के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, ये, हाँ। गैल्वेनोमीटर के लिए इस तरह से, ठीक है।
Arrow.
गैल्वेनोमीटर और वोल्ट मीटर, गैल्वेनोमीटर और एमीटर में डिफरेंस पता है?
Sir galvanometer sir बहुत लो अमाउंट ऑफ
गैल्वेनोमीटर क्या करता है, करंट को, करंट को डिटेक्ट करता है और डायरेक्शन भी बताता है, लेकिन बहुत बहुत छोटे अमाउंट की करंट को भी डिटेक्ट कर लेता है गैल्वेनोमीटर, ठीक है।
Yes sir. पाँच सौ
और बहुत ज़्यादा करंट को वो डिटेक्ट नहीं कर पाए, मतलब उसको रीडिंग सही नहीं आएगी, ठीक है। छोटी करंट के लिए ही होता है वो मेनली, कि ज़रा सी भी करंट जा रही है तो डिटेक्शन वर्ड इसीलिए यूज़ करते हैं, वो डायरेक्शन बता देता है और डिटेक्ट कर लेता है। बाकी अगर आपको ज़्यादा करंट डिटेक्ट करानी है, सॉरी ज़्यादा करंट को मेजर करना है, तो वो एमीटर उसके लिए सही रहता है, ठीक है। तो ये डिफरेंस याद रखिएगा। आगे रेजिस्टेंस क्या है, आ, ये रेजिस्टेंस के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। वेरिएबल रेजिस्टेंस अभी हमने आपको पढ़ाई नहीं है तो बताएंगे। वेरिएबल रेजिस्टेंस बहुत इंटरेस्टिंग है, इसमें रियोस्टेट के बारे में उसकी वर्किंग बताएंगे कैसे काम करता है, ठीक है। फिर आगे आते हैं,
Resistance को ही रियोस्टेट बोलते हैं।
बल्ब
बल्ब के लिए हम ये इस तरह से यूज़ करते हैं। स्विच की क्या है, ओपन है अगर तो ऐसे यूज़ करेंगे, है ना, अगर क्लोज है तो हम ये इस तरह से देखिए यूज़ करेंगे उसको। टैपिंग की क्या होता है, टैपिंग की ऐसे बना होता है, इसको टैप करो बंद हो जाएगी वो इस तरह से।
Yes sir.
प्लग की क्या होती है, देखिए अलग अलग तरह की ये प्लग की है इस तरह से, ठीक है, क्लियर है। एमीटर वोल्ट मीटर के बारे में बता चुके हैं आपको, देख लेते हैं जल्दी से। एमीटर क्या है, ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसको हम strength of electric current use करते हैं पता करने के लिए, और वोल्ट मीटर आपका, आ, पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। ये देखिए वोल्ट मीटर आपका, सॉरी एमीटर, और ये आपका रहा वोल्ट मीटर, ठीक है। इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस क्या है, obstruction of the flow of the current, ठीक है, वो लेंथ पे डिपेंड कर रही है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पे, मटेरियल पे, सब हम देख चुके हैं। और ये आज का आपका कंप्लीट हो गया। तो हम लोग अब नेक्स्ट टर्न पे क्या करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है आपका। नेक्स्ट टर्न पे एक तो रियोस्टेट के बारे में जानेंगे और कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ें इलेक्ट्रिसिटी के बारे में एडिशनल, और नेक्स्ट टर्न पे हमारा इलेक्ट्रिसिटी पूरी तरह ख़त्म और अगले टर्न से मैग्नेटिज्म स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है बेटा।
इस वीडियो को, वीडियो की रिकॉर्डिंग आपको मिल जाएगी, आप इसको देखिएगा, उसके बाद इसको शेयर भी करिए, डाउट्स जो होंगे उसको नोट करिए, नेक्स्ट टाइम पे डाउट्स भी पूछिएगा, और नेक्स्ट सेशन और भी ज़्यादा अमेजिंग होगा इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर, ठीक है। चलिए।